चांदपुर में नशे में धुट छोटे हाथी वाहन चालक ने तीन स्थानों पर सामने से टककर मारते हुए चार व्यक्तियों को घायल किया तथा एक भैसे की भी जान ली दरसल चांदपुर के ब्लॉक जलीलपुर अंतरगत गाव कमालपुर में हाईवे पर धतियाना की ओर से आ रहे छोटे हाथी वाहन ने पहले तो ग्राम नारनोर में राहुल वहिमान्शु को टककर मार कर गंभीर रूप से घायल किया टककर में राहुल दूर जागिरा जिस कारण ज्यादा चोट आई है इसके बाद नशेडी वहन चालक ने ग्राम कमालपुर से निकलने के बाद सामने से आ रहे कट्रा भुगी जिसमें ट्रॉली लदी थी उसमें जोरदार टककर मार दी टककर इतनी भयानक थी कि कट्रे का म मूह टककर में चित गया तथा मूह से रख बहने लगा बुगी पर सवार अश्वनी सैनी वह आसिफ खेत में पानी लगा कर लोट रहे थे दोनों भयानक टककर में दूर जागिरे दोनों जखमी हो गए कुछ देर बाद भैसे की मृत्यू हो गई किसान का कहना है कि मेरे कट मृत्रे की कीमत लगभग साथ हजार रुपे है जिससे में खेती एवं मजदूरी का काम करता था तबी इनके पीछे से आ रही पलसब बाइक जिस पर दो लोग सवार थे वो दुर घटनागरस्ट बुगी में आकर टकरा गई इस कारण बाइक में काफी नुकसान हुआ तथ दोनों बाइक सवार भी घायल हो गए है घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची तथा घायलों को अस्पताल भिजवाया चोटा हाथी वहन चालक नाज आलम पुत्र रईस मोहला सराय रफी चांदपूर को घायल अवस्था में अस्पताल में भरती कराया गया है वहन को पुलिस ने अपने कभजे में ले लिया है चांदपूर से आजय कुमार कौशिक वह मौहमद शाहित की रिपोर्ट वहन चोट मारी तुमको जिस चोटे हाती ने भुगि में मारी जिसमें कट्रा घैल हुआ है और चार लोग और घैल हुए है वही वहन ता गाड़ी में क्या क्या नुक्सान है गाड़ी में इसका ये शोपट बैन नम्मक लिए था और इक गर गर्शा है खुसराज शिंग, खानपुर खादर, ये सिचाई करके वापिस आ रहे थे घर और हाथी का बच्छा आगे से आया लगबग नो दस बजे के बीच में, खांगे साम की, खांगे सामने से टक्कर मारी और पहां से के सबसे ज्यादा चोड लगी और जो आगे से एंगल थी एंगल भी मोड़ दी और इस कारण क्या करें ये बहसा मर गया हमारा, कि आपने सिक्याइट कर दी डॉक्टर को बात की थी लेकिन उनसे कोई संपर्क हुआ भी और वह बाद में ब्लेक लिश्ट में डाल दिया हमारा मोबैल हम कारवाई चाहते हैं कि इस्तिती बताएं कई जगा चोट लगी है मेरे और मैं सिचाई करके धर की और लोट रहा था बुग्गी के पीछे चल रहा था अचानक से एक मिनी ट्रक आया और उसने रोंग साइड लाकर हमारे टक्कर मारी और टक्कर इतनी भायनिक थी कि जैसे फिल्मी स्टाइल से उड दाइन हाथ पर और अपसे चार दिन पहले ही मेरे पिताजी की डैथ हुए ब्रेन हैम्रेस से अभी मैं उस सोक से उबराए नहीं था जिससे की यह वाली घटना मेरे साथ